शेहरों में महिलाओं की स्थिती पर निबंद शेहरों में महिलाओं की स्थिती इस दृष्टी से तो अच्छी है कि उन्हें यहां रोजगार के परियाप्त अफसर उपलब्द है वे आर्थिक दृष्टी से आत्मनिर फर है वे इस वतंत्वरता का उपभोग कर रही है उन्हें अनेक प्रकार की सुख सुविधाएं उपलब्द है परिवार में उनके महत्व को माना जाता है अब हम दूसरी दृष्टी से महानगरों में महिलाओं की स्थिती पर दृष्टी बात करते हैं पिछले कुछ वर्षों से महिलाओं का महानगरों में रहना सुरक्षित नहीं माना जा रहा है महानगरों में उनके साथ बलब्द कार की घटनाओं में अप्रत्याशित वृध्धी हो रही है महानगरों की महिलाओं की फैशन प्रियता और अंग प्रदर्शन ने बलतकार की प्रवर्थी को बढ़ावा दिया है अनेक बार सामूहिक बलतकार का समचार सुनने में आता है अल्प वयस के लड़कियों को भी खवस का शिकार बनाया जा रहा है इस प्रकार महानगरों में महिलाएं सुरक्षित नहीं है महानगरों की महिलाएं तनावग्रस रहती हैं उन पर काम का तथा परिस्थित्यों का भारी दबाव रहता है दफ्तरों की भागम भाग उन्हें बुरी तरह ठका देती है और उपर से वहां बैठे लोगों को घूरती आखे उन्हें सहज नहीं रहने देती सब ही उसका सोशन करना चाहते हैं तरीका भले ही अलग-अलग रहता हूँ महिलाओं को विवश्था के चलते या सब छेलना पड़ता है महानगरों में महिलाओं का घरेलू जीवन उतना सुखी नहीं है जितना वो उपर से दिखाई देता है अधिकांश पतियों का वैवहार उनके प्रतीश शंकालू एवं समवेधन शील होता है बच्चों को भी उनसे बहुत अपेक्षाए होती है इसी चकर में वो अपने धंग से जीने का तरीका ही भूल जाती है उन्हें तो सभी को संतुष्च रखना पड़ता है महानगरों की जीवन में कृत्यमता अधिक है इसे महिलाएं भी अच्छूती नहीं है वे विरोधा भासों के मध्य जीती है महानगरों की महिलाओं की स्थिती के तुलना छोटे नगरों या गाउं से की जाए तो लगता है कि महानगरों की महिलाएं अधिक स्वतंतृता का उप्योग कर रही हैं उनको अनेक प्रकार की अधिकार प्राप्त है पर हमें यह भी देखना होगा कि उन्हें इन अधिकारों को पाने के लिए कितना संघर्ष करना पड़ता है एक प्रकार से उनका जीवन सहज नहीं रह गया है उनके उपर काम तथा परिवार का काफी बोज रहता है पिशले कुछ वर्षों से महानगरों की महिलाएं निरंतर बलादकार, अफ़रन तथा हत्या की शिकार हो रही है दिल्ली और मुंबई में इस प्रकार की घटनाए प्रायर प्रती दिन घटती रहती है दिल्ली में रात के समय एक महिना पत्रकार की हत्या कर दी गई क्यांगरे भी एक सामानी से बात हो गई है जब कोई नेता उन्हें ये सलाह देता है कि महिलाई रात के समय घर से निकले ही नहीं तब उनकी सुरक्षा के दावों की कलाई ही खुल जाती है महानगरों की महिलाई इस द्रिश्टी से भले ही अच्छी स्थिती में है कि उनका बाहरी जीवन आने छोटे नगरों या गाओं की महिलाओं से अधिक सुखी है उन्हें दैनिक उपभोग की अधिक सुविधाएं उपलब्द है वह सथ सवर कर बाजारों में खरीदारी करती है उनके बच्चे अच्छे पबलिक स्कूलों में पढ़ते तथा वे नौकरी करके धन कमाती है इन सब बातों के अतरिक्त महानगरों की महिलाओं की सुरक्षा के प्रती सरकार को अधिक ध्यान देने की आवश्रक्ता है अपतों महानगरों की महिलाओं राजनीती में भी काफी दखल रखने लगी है वे कई राजियों में मुख्यमंसरी पद तक सम्हाल रही है अता उनकी सरकारों को महिलाओं की स्थिती में साकारात्मक सुधार लाने के प्रती अधिक प्रयतनशील होने की आवशक्ता है